Hello students, आज हम करेंगे आंकिक प्रेश्ण मोलो की संखिया तो मोलो की संखिया जो है ये इसका सूत्र होता है ग्रामेभार बटे अनुभार ठीक है? मोलो की संखिया को रिपेजेंट करते है इस्माल एन से ग्रामेभार को स्माल डव्लीउ से अनुभार को कैपिटल M से तो यह सूत आपने अच्छे से याद कर लेना है क्योंकि यह आपके हर जगे काम आएगा ठीक है तो कोश्चन देखिए एक करके मैं कोश्चन आपको समझाती हूँ निम्न को मोल में परिवर्थित करें तीन आपको दिये हैं 12 ग्राम एसो टू गैस दूसरा है 25 ग्राम जल तीसरा है 22 ग्राम काबन डियोकसाइट इन तीनों को किस में चेंज करना है मोल में ग्राम में देवें तो देखो जब मोल में परिवर्थित करना है तो आपको simply क्या है सोतर याद होना ची मोलो की संख्या का क्या होता है ग्राम में भार बटे अनुभार ठीक है तो यहां देखो 12 ग्राम एसो टू गैस तो मोलो की संख्या का हमें पता है सोतर ग्राम में भार ब एस का कितना होता है परमानु भर एस का होता है बत्तेश ठीक है ऑक्सेयन कितने है यहां पर ऑक्सेयन के दो परमानु है और ऑक्सेयन का कितना आता है तो इह हो जाएगा बारा बटे बत्तेश, सोरा दुनी भी क्या हो जाएगा बत्तेश तो बत्तेश में बत्तेश जोड़ें तो इसका अंसर कितना आ जाएगा इट विल काम आउट 0.1875 मॉल ठीक है जब आप 12 को 64 से 64 से भाग करोगे तो यह आपको आ जाएगा 0.1875 ठीक है तो इस तरह से हम देख रहे हैं 12 ग्राम ऐसे टू जो गैस है यहां पर 0.1875 मॉल के बराबर है ठीक है इस तरह किसे अब दूसर कोशिन में आते हैं दूसर है 25 ग्राम जल सूत्र हमें पता है मुलों की संक्या बराबर ग्राम में भार बटे अनुभार ग्राम में भार कितना दे रखा है 25 ग्राम अनुभार हमें निकालना पड़ेगा जल मतलब हुआ है एच टू ओ ठीक है तो यह क्या हो गया दो और अब भी होना चाहिए कि इस ट्वेंट एटीन होता है वाटर का ठीक है अनुभार अब यह देखो 25 में से एटीन को भाग करेंगे एटीन से भाग करोगी हो जाएगा वान याएगा 1.39 मोल ठीक है इस सरीके से 25 ग्राम जल जो है कितने मोल के बराबर होगा 1.39 मोल के बराबर होगा ठीक है अब है नेक्स कोश्चन है 22 ग्राम काबन एकसाइट को चेंज करना है मोल में तो सेम सूत्र है मोलों की संख्या होता है ग्राम में भार बटे अनुभा है ठीक है तो ग्राम में भार कितना दिर रखाएं बाइस कार्बन डैक्साइड क्या होता है सी यो टू ठीक है तो कार्बन का परमानु भार कितना होता है बारा ऑक्सिजन की कितने हैं परमानु दो तो दो और ऑक्सिजन का परमानु भार कित बटे वैसे याद होना चाहिए सिंपल है यह 16 तो नहीं कितना हुआ बटेस ठीक है तो यह जाएगा 22 बटेस में 12 जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा 44 तो 22 और 44 यह जाएगा कितना इसको जब भाग करेंगे आप तो यह जाएगा आपका 0.5 मूल कितना रहा है 0.5 मूल तो इस सारी के सामने देखा इस वीडियो में कि किस तरह से हम क्या है ग्राम को मूल में परिवर्टित कर सकते हैं सिंपल सूत्र है मूलो की संख्या निकालने का ग्राम में भार बटे अनुभार इसको अच्छे से आप लोग याद कर लेंगे ओके